हेलो फ्रेंड नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका एक बर फिर से अपने इस यूटूब चैनल पिडियेस मेडिसीन नौलेट टिप्स में जहां आप पाते हैं दवाईयों के बारे में संपूर जानकारी दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूज्फूल मेडिसीन के बारे में सब Price की इसकी Precaucion और Doge और साइध एफिक्ट के बारे में, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में, तो अब आप वीडियो में पहली बारा आएं, तो वीडियो को करदे लाइक, चेनल को करदे सथ्क्राएं, ताकि मैं जब भी मेडिसिन से रिलेटेड को एक वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन के दोबारा आप तक पहुश सके तो चलिए वीडियो देन ना करते हुए सुरू करते हैं हम बात कर रहे हैं जीरो डालेस्पी टबलेट के बारे में अगर बात करें जीरो डालेस्पी टबलेट की कमपोजीशन की तो इसमें तीन दवा वो कमपोजीशन होता है जिसमेंसे पहला डवा जो होता है वो होता है SICLOPHANEC तता दूसरा होता है PIRAS CETAMRAL तीसरा होता है SICREO PEPTIDGE अगर बात करें SICLOPHANEC के तो 100 mg में तता PIRAS CETAMRAL ती 320 mg में तता SICREO PEPTIDGE 15 mg पाय जाता है अगर बात करें इस टबलेट की प्राई की तो इसकी एक कि च्रीप की प्राई जो कि द estamos गोलियों का होता है उसका प्राई लावग 1.193 रुपय होता है चलिए बात करते हैं इसकी कमपणी की तो इसको प्राईबेट लम्निन्टेट द्वारा बनाया जाता है जो कि एक बहुत इच्छी कंपनी होती है चलिए अब हम बात करते हैं जीरो डालेस्पी टबलेट के बारे में संपूर जनकारी की अगर बात करें जीरो डालेस्पी के यूजज की जी बात करें हम इसके पहला यूज का तो इसके पहला यूज बैक पेंट में करते हैं जी आपके कमर में बहुत जादा दर्द हो रहा है दर्द के साथ सूजन हो मोच हो तो उस कंडिशन में हम इस जीरो डालेस्पी टबलेट का इस्तिमाल करते हैं यदि आपको और्थियो अस्टराइटिस का दर्द है, तो उस कंडिशन में भी हम इसका इस्तिमाल करते हैं, यदि आपको गाउट है, गाउट में क्या होता है कि जिस भी जगह आपके सरी में गाठ रहता है, वहाँ पे दर्द और सूजन दोनों बन जाता है, तो इस कंडिश के साथ आपको बहुत ज्यादा दर्द और सूजन बना हो, तो डाक्टर के दाक्टर के दोवारा सबसे ज्यादा जीरो डालेस्पी टबलेट को पिस्क्राइब किया जाता है, और इसका रिजल्ट भी बहुत संदार देखने को मिलता है, अब बात करें, अगले इसको अगर कान में किसी भी परकार फोड़ा हो गया है, और उसके वजह से आपके कान में बहुत जादा दर्द हो रहा है, तो इस कंडिशन में हम जीरो डालेस्पी टबलेट का उप्योग करते हैं, यदि आपको किसी भी परकार कि अगर चोट लग गई है, और चोट लगने वाडे है कि इसका बहुत ही बेटर रिजल्ट खमको देखनों को मिलता है यह आपको किसी भी परकार की सब्सक्राइब करते हैं इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा देखनों को मिलता है चलिए बात करते हैं इसके अगले यूज़की तो इसका अगला यूज़ सबसे ज्यादा यूज़किया जाता है यदि किसी को एक्सिदेंटल चोट लग गई है और चोट वाले जगा पहर में इसा सूजन बना रहता है तो उस सूजन के दूर करने के लिए हम जीरो डालेस्पी टबलेट का इस्तमाल करते हैं अब चलिए बात करते हैं जीरो डालेस्पी टबलेट को लेने के सही तरीका को एदि आपका एडल्ट गुरूप है यह बारप प्लस है तो आप इस एक गोली सुबा और गोली स्साम को घडिक खाने के बाद इस दावा को आप लेते हैं आई एक लेने के लिए के बाद लेने के लिए के आपको गता है है यह फेट में outras आपको ज्यादा पत्ला लाइटिंग होगा तो असमझी है कि यह दौडर के आपको सूट नहीं कर रहे हैं है आप अपने डौक्टरी की सलाले उसके बाद ही आप इस दौडर का इस्तमाल करें थांक यू सूमझ